रात का समय था, चारो और घुप अंधेरा छाया हुआ था, केवल एक ही कमरा प्रकाशित था, वहां चार मोमबत्तिया जल रही थी, चारो मोमबत्तिया एकांत देख आपस में बाते करने लगी, पहली मोमबत्ती बोली, मैं शान्ती हूँ, जब मैं इस दुनिया को देखती तो बहुत दूखी होती हूँ, चारो और आपा धापी, लूट खसोट और हिंसा का बोल बाला है, ऐसे में यहां रहना बहुत मुश्किल है, मैं अब यहां और नहीं रह सकती, इतना कहकर मोमबत्ती बोच गई, दूसरी मोमबत्ती भी अपने मन की बात कहने लगी, मैं यह जगह अब मेरे लायक नहीं रही, मैं भी जा रही हूँ, इतना कहकर दूसरी मोमबत्ती भी बुच गई, तीसरी मोमबत्ती भी दूखी थी, वह बोली, मैं प्रेम हूँ, मैं हर किसी के लिए हर पल जल सकती हूँ, लेकिन अब किसी के पास मेरे लिए वक्त नहीं बचा, स्वार्थ और नफरत का भाव मेरा स्थान लेता जा रहा है लोगों के मन में अपनों के प्रती भी प्रेम भावना नहीं बची अब ये सहना मेरे बस की बात नहीं मेरे लिए जाना ही ठीक होगा कहकर तीसरी मोंबत्ती भी बुझ गई तीसरी बत्ती बुझी ही थी कि कमरे में एक बालक ने प्रवेश किया मोंबत्तियों को बुझा हुआ देख उसे बहुत दुहक हुआ उसकी आँखों से आशु बहने लगे दू, खी मन से वो बोला इस तरह बीच में ही मेरे जीवन में अंधेरा कर कैसे जा सकती हो तुम तुम्हें तो अंध तक पूरा जलना था लेकिन तुमने मेरा साथ छोड़ दिया अब मैं क्या करूंगा बालक की बात सुन चौथी मोंबत्ती बोली घबराओ नहीं बालक मैं आशा हूँ और मैं तुम्हारे साथ हूँ जब तक मैं जल रही हूँ तुम मेरी लो से दूसरी मोंबत्तियों को जला सकते हो चौथी मोंबत्ती की बात सुनकर बालक का धाधस बंद गया उसने आशा के साथ शान्ती विश्वास और प्रेम को पुनः प्रकाशित कर लिया सीप जीवन में समय एकसा नहीं रहता कभी उजाला रहता है तो कभी अंधेरा जब जीवन में अंधकार आये मन अशान्त हो जाए विश्वास दगमगाने लगे और दुनिया पराई लगने लगे तब आशा का दीपक जला लेना जब तक आशा का दीपक जलता रहेगा जीवन में कभी अंधेरा नहीं हो सकता आशा के बल पर जीवन में सब कुछ पाया जा सकता है इसलिए आशा का साथ कभी ना छोड़े